आप सबका स्वागत है टेक्नोलॉजी की एक बिग गुड न्यूज़ में, क्योंकि यहाँ पे बात करी जाए तो लोगों के लिए किस तरीके से हाई स्पीड इंटरनेट प्रोवाइड करवाया जाए, सबसे बड़ी दुविधा है इस टाइम। हम गवर्नमेंट की भी बात कर सकते हैं, लेकिन हर किसी को 5G मिले एक वाइड रेंज में वो पॉसिबल नहीं है। सही बात है, क्योंकि अभी तो डेंस पॉपुलेशन के लिए इतना खर्चा कर रहे हैं टेलीकॉम ऑपरेटर, लेकिन ऐसी पॉपुलेशन के लिए बिल्कुल भी खर्चा नहीं करेंगे जहां पे 15-20 या हम बात करें हज़ार लोग हैं, वहाँ पे करोड़ों रुपए का खर्चा हो रहा है, तो कोई भी टेलीकॉम ऑपरेटर नहीं करेगा। और सबसे बड़ा दबाव है हाई स्पीड कनेक्टिविटी, जो कि 5G के अलावा तो आपको किसी और से नहीं देखने के लिए मिलती। और हम बात करें यहाँ पे अभी तक सिर्फ टेलीकॉम ऑपरेटर्स का ही दबाव था गवर्नमेंट के ऊपर, लेकिन अब OTT live stream application जैसे कि हम Netflix की बात करें, Amazon की बात करें, Hotstar की बात करें या हम जियो सिनेमा की बात करें तो, और ये मतलब वर्ल्ड वाइड लेवल पे भी कह सकते हैं, एशिया लेवल पे भी कह सकते हैं, जो भी OTT application आपको प्रोवाइड करवाई जाती है आप ईजिली गूगल प्ले से डाउनलोड कर लेते हैं। तो इनका किस बात तरीके से प्रेशर है? इनका इस तरीके से प्रेशर है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को डायरेक्टली कनेक्ट करा जाए मल्टीपल OTT application पे, क्योंकि यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कहीं ना कहीं अंडर प्रेशर होगी गवर्नमेंट, इस वजह से ही satellite auctioning राइट्स लेके आए गए हैं और कोशिश भी की जा रही है कि जल्द से जल्द ये पॉसिबल हो सके। डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन से या हम बात करें ट्राई की तरफ से, और इसमें साथ में इंटरनेशनल प्लेयर्स भी कहीं ना कहीं पार्टिसिपेट करेंगे आपको हाई स्पीड इंटरनेट पहुंचाना बाया सैटेलाइट, जो कि एक बहुत बड़ी खीर है अपने आप में, क्योंकि यहाँ पे आपको मल्टीपल वे से कनेक्टिविटी देखने के लिए मिलती है, तो वो किस लिए यूजेबल होगी वो सबसे बड़ी बात है। और साथ में सबसे बड़ा सवाल बनता है, क्योंकि आपने एक शब्द बहुत दिनों से नहीं सुना होगा, लोकल इज़ वोकल, तो मैंने आपको याद दिलवा दिया क्योंकि अब नहीं सुनने के लिए मिल रहा। पहले हमने सुना था एडवर्टाइजिंग में लोकल इज़ वोकल, तो अब वो नहीं मिलता सुनने के लिए। बट जल्द से जल्द किस तरीके से ये सब कुछ आपको प्रोवाइड करवाया जाए हाई स्पीड इंटरनेट, और कहीं ना कहीं गवर्नमेंट भी इस दबाव में होगी, क्योंकि दिक्कत यह है कि इंडिया में या हम बात करें बहुत चुनिंदा देशों में ही सैटेलाइट की ऑप्शनिंग, मतलब बात की जाए तो सैटेलाइट से जो वेव्स कंट्री की तरफ आएंगे उसकी ऑप्शनिंग की जाती है, नहीं तो मैक्सिमम कंट्री में ही फ्री ऑफ कॉस्ट, मतलब इस पर सिर्फ इंटरनेशनल प्लेयर्स जो लोकल होते हैं वो कब्जा करे बैठे होते हैं, वो मल्टीपल बैंड फ्रिक्वेंसी पर वर्क करते रहते हैं। बस गवर्नमेंट जो है मैक्सिमम जो लगाती है वो उस पर लगाती है आपकी टेलीकॉम ऑपरेटर्स पे, जो कि ग्राउंड लेवल पे होता है। इंडिया ने फर्स्ट टाइम ये ऑप्शनिंग करने वाली है, इससे पहले कुछ नहीं था, बट फर्स्ट टाइम करने वाली है, तो इसलिए आपको स्टारलिंक ऑफिशियली तौर पर इंडिया में देखने के लिए नहीं मिलता। तब तक इंडिया अपनी 5G, मतलब बात की जाए तो सैटेलाइट की ऑप्शनिंग नहीं करेगी, तब तक ये प्लेयर्स प्रॉपर तरीके से ऑफिशियल लॉन्च नहीं कर सकते अपनी इंटरनेट सर्विस इंडिया के अंदर।
जिससे कि लोगों को मैक्सिमम लोगों को मल्टीपल बेनिफिट मिले। ऐसा नहीं है कि इंटरनेट का मतलब यही है कि मूवी देखना सिर्फ, तो ऐसा बिल्कुल नहीं है, क्योंकि मल्टीपल OTT आएंगे तो मल्टीपल आपके पास ऑप्शन भी खुल के आएंगे, जैसे कि लाइव स्पोर्ट्स हो गया, एंटरटेनमेंट हो गया, एजुकेशन हो गया, लाइव क्लासेस हो गया, जैसे कि बायजूस प्रॉपर एजुकेशन प्लेटफॉर्म है। तो इसमें आपको ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपेरिमेंटल वीडियोस और यूट्यूब की भी बात करें तो एक वाइड रेंज वीडियो देखने के लिए मिलती है, ऑल वर्ल्ड कनेक्टिविटी देखने के लिए मिलती है, और इससे कि आपके पास सब कुछ जल्द से जल्द आपकी लोकेशन तक आ पाए। ये तो पॉसिबल कभी भी 5G के साथ नहीं हो पाएगा। हर जगह हर समय आपको 24 आवर्स, क्योंकि किसी टावर पे इलेक्ट्रिसिटी नहीं आ रही है तो वहाँ पे डीजल इंजन लगाया जाता है जो कि अपने आप में बहुत ज़्यादा कॉस्टली होता है, और उस पर सिर्फ 15-20 लोग कनेक्ट हैं, तो मतलब वहाँ पे डीजल की कॉस्ट भी नहीं निकल रही। आप कनेक्टिविटी, फाइबर, मेंटेनेंस सब कुछ छोड़ दीजिए। तो इस तरीके से आपको मतलब बाया Satellite Internet प्रोवाइड करवाया जाता है, जिसमें कि आप डायरेक्टली अपने घर में एक हॉटस्पॉट क्रिएट करके मल्टीपल कनेक्टिविटी ले सकते हैं डिवाइस में, और इसमें आपको और कहीं ना कहीं टेलीकॉम ऑपरेटर्स को भी मल्टीपल बेनिफिट देखने के लिए मिलेंगे। लेकिन ये कंफर्म हो चुका है जल्दी आपको high speed internet by satellite तो मिलेगा, लेकिन इस पे किस किस तरीके से बदलाव होंगे, एयरटेल भारती क्या करती है, जियो क्या करता है, या इंटरनेशनल लेवल के प्लेयर्स आते हैं तो वो किस तरीके से ऑफर देते हैं। हमें स्टारलिंक का मालूम है, लेकिन इंडिया में किस तरीके से सर्विस प्रोवाइड करवाई जाएगी ऑफिशियल तौर पे, वो भी जल्दी देखने वाली बात होगी। तब तक जुड़े रहिए, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा रेगुलर अपडेट के लिए। धन्यवाद।